अब कभी नई छूटेंगे आपके फेवरेट इवी शोज Z5 के साथ, बिल्कुल फ्री लेकि मम्री जी को मैंने तड़का लगाने से मना करती हैं, क्योंकि तड़का लगाने से सिम्रित की दपित और खराब हो जाएगी लेकिन और ने फिर गुस्से में आके मुझे चैलेंज किया, कि आज साथ वे खाना मैं बनाऊंगी खुपी, कोई मेरी मदद नहीं करेगा जीटे, तुझे तो पता है ना, मुझे कहाने बनाने का के भी नहीं आता है खिचरी बनाने का फैसला तो कर लिया मैंने वेकिन मुझे तो पता भी नहीं कि ये मसाले कौन से है अहीर जी कोई गाल नहाजी, ऊए मैद बनाने सिखाऊंगा आपको KICHळी नि नि जीते, अंटी जी ने तो चेजी तीथी को दो मेरी मदद करने से सत्त मना किया अहीर जी तू चेजी तीथी को मना किया नहां and not me. अए मैं तो आपकी मदद करी सकता हूं ठीक है जीते, मैं फोन स्पीकर पर अपती हूँ और तू मुझे स्टेप पाइ स्टेप बता कि साथ वे खिच्डी कैसे बनाते है खिच्डी? ऐसा करिब ओला खाना ना मैंने कभी खाया है और ना खाऊंगी और वैसे भी भूख प्यास बहुत लंबे अर्से के लिए बंद हो गई कुदीब अपने लान सब कुछ ले गया किसमत से दोके खा लिये और खूंदे कूट पी रही है पेट पर गया पर गया पर गया पेट जीते उंकी डाल कौनसे वाली होती है यहां पे तो बहुत सारी डाल है ओ जी पीले रंग वाली लेकिन पेले रंग के दो दाल है पड़ी वाली या चोटी वाली जी अच लेकिन अगर चार पांच लोगों के लिए बनाना है तो कितना डालू तो दो गेटोरिया मुह की दाल और उसके आदे हिस्से के चावल आदा हिस्सा क्यों वहीर जी खिचडी में तभी तो स्वाद जाएगा ठीक है अब इसे कुकर में डाल दो और जो मसाले मैंने आपको बताएं वो भी इसमें डाल दीजी अब हीर जी उस खास समगरी की बारी खास समगरी वो क्या अब कुकर को लॉक करके उसे छोड़ दीजी वही तो नहीं समझ में आ रहा है जीते कुकर को बंद करना ही सबसे ज्यादा मुश्किल काम है वो हीर जी बड़े असान है और कुकर के ढखकन को टेड़ा गर के अंदर डालिये और उसके बाद उसे सीदा करके ऐसे गुमा वो इसका मदब कुकर बंद हो गया जी हो गया वक्त ने आकर हीर जी को बतल ली दिया पहले जो पूरा परिवार हीर जी के लिए खाना बनाता था आज वो खुद अपने हातों से अपने नए परिवार के लिए खाना बना रहे है